तो बात करते हैं एक्चुअल में intermittent fasting होता क्या है। दोस्तों, intermittent fasting का मतलब होता है कि आप एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के लिए खाना पीना या दोनों ही चीज़ें बिल्कुल बंद कर देते हैं और उसके बाद जो आपने एक टाइम डिफाइन किया होता है फिर से आप खाना पीना शुरू करते हैं अगेन एक विंडो में। और जब आप ये पैटर्न मेंटेन करके रखते हैं, यानी कि एक साइक्लिक पैटर्न रखते हैं कि इन घंटों में खाना है और इन घंटों में बिल्कुल भी नहीं खाना है, तो इसको हम intermittent fasting कहते हैं। ये कई तरह की होती है जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। सवाल उठता है कि क्या intermittent fasting का हमारे बॉडी पे कुछ फ़ायदेमंद असर होता है? क्या वाकई ये ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में मदद करता है या वेट को रिड्यूस करने में मदद करता है? हाँ दोस्तों, ये फैक्ट है कि जब आप intermittent fasting करते हैं कैलोरीज का कंजम्पशन कम हो जाता है, जिसकी वजह से वेट रिड्यूस होता है, और जब वेट रिड्यूस होता है तो ब्लड शुगर के लेवल्स भी कम हो जाते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा जितने मोटे लोग होते हैं उनमें ब्लड शुगर का खतरा ज़्यादा बढ़ जाता है, और जब वेट रिड्यूस होता है ब्लड शुगर का खतरा कम हो जाता है, तो उसी के साथ जो दूसरे कॉम्प्लिकेशंस हैं, चाहे वो हार्ट डिजीजेज हैं, स्ट्रोक है या और भी बहुत सारी बीमारियां हैं, उनका खतरा भी कम हो जाता है। फिर ये सवाल उठता है कि कितना सेफ है डायबिटिक पेशेंट्स के लिए। तो ये एक थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है। डायबिटिक पेशेंट्स में एक्चुअल में इसके अच्छे रिजल्ट्स देखे गए, लेकिन कोई भी डाइट पैटर्न शुरू करने से पहले, कोई भी डाइटिंग प्रोग्राम शुरू करने से पहले या intermittent fasting शुरू करने से पहले आपको अपने डाइटिशियन या अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह मशवरा कर लेना चाहिए आपकी डोजेस को कैसे एडजस्ट करना है, और उसी के साथ साथ आपको आपका जो ब्लड शुगर है उसको मॉनिटर करते रहना चाहिए। उसकी वजह यह होती है कि जब आप लंबे वक्त तक या तो खाली पेट रहते हैं या फिर एकदम से खाना खाते हैं तो जो ब्लड शुगर लेवल है बॉडी के वो स्विंग करते हैं, अप और डाउन हो सकते हैं, जिसकी वजह से या तो हाइपोग्लाइसीमिया में भी पेशेंट जा सकता है, यानी कि ब्लड शुगर्स के लेवल बहुत अगर कम हो जाए, जो बहुत ही खतरनाक कंडीशन होती है, और उसका करेक्टिव एक्शन ये होता है कि आप फटाफट थोड़ा सा चीनी या कोई मीठा कैंडी खा लें तो इसको आप करेक्ट कर सकते हैं। और ये हाई ब्लड शुगर से भी ज़्यादा खतरनाक कंडीशन होती है अगर अचानक से ब्लड शुगर के लेवल्स कम हो जाए। तो इसलिए आपको अपने डॉक्टर की सलाह के साथ ही intermittent fasting करना चाहिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हम कि ये कितने टाइप का होता है। intermittent fasting को मेनली चार तरीके से हम कर सकते हैं। जो सबसे पहला तरीका होता है उसको हम कहते हैं अर्ली टाइम रेस्ट्रिक्टेड फीडिंग। इसमें हम क्या करते हैं कि हम सिर्फ मॉर्निंग आवर्स में फॉर एग्जांपल छः बजे से दस बजे के बीच में ही हम कुछ खाते हैं, जो भी आपका नॉर्मल भोजन होता है सिर्फ उतना, और उसके बाद आप पूरा दिन पूरी रात कुछ भी नहीं खाते हैं, बाकी सारे समय आप अपने आप को फास्टिंग में रखते हैं। तो ये पहला तरीका हुआ।
intermittent fasting का। जो दूसरा तरीका होता है उसको हम कहते हैं ऑल्टरनेट डे फास्टिंग। इसमें हम क्या करते हैं, वेरी सिंपल कि एक दिन आप नॉर्मल भोजन करते हैं, जो भी आपका खाना पीने का तरीका है विदाउट चेंजिंग एनी पैटर्न, और अगले दिन आप कुछ भी नहीं खाते हैं। थर्ड जो टाइप है वो होता है two is to five days ratio का, यानी कि हफ्ते के दो दिन आप कुछ भी नहीं खाते हैं और अगर आप खाते भी हैं तो बहुत ही हल्का फुल्का अप टू 500 कैलोरीज तक का आप कोई भोजन इस्तेमाल कर सकते हैं इन दो दिनों में, और अगले पाँच दिनों में आप जो भी आपका नॉर्मल भोजन आप करते हैं उस तरीके का खाना खाते हैं। जो चौथा टाइप होता है वो होता है eight is to sixteen hours ratio. ये वाला पैटर्न जो है दोस्तों, इसमें हम आठ घंटे की विंडो में तो भोजन करते हैं, नॉर्मल खाना खाते हैं, लेकिन सोलह घंटे के पीरियड में हम कुछ भी नहीं खाते हैं। और आप ये फॉलो कर सकते हैं, डेज़ आप डिसाइड कर सकते हैं, वीक डिसाइड कर सकते हैं या मंथ्स डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कितने दिनों तक intermittent fasting करनी है। जनरली जो eight is to sixteen ratio वाला फास्टिंग है, ये मुस्लिम्स हर साल में एक बार रमज़ान के महीने में जो रोज़े रखते हैं उसमें इसी पैटर्न पे ये फास्टिंग की जाती है और इसके अच्छे खासे फ़ायदे देखे गए हैं सेल्स को रिजनरेट करने में, रीप्रोसेसिंग ऑफ सेल्स में, टॉक्सिन्स को रिलीज़ करने में, इंसुलिन और जो दूसरे ग्रोथ हार्मोन्स हैं उसका बैलेंस को मेंटेन करने में। तो ये बहुत सारे फ़ायदे हैं intermittent fasting के। और सबसे बड़ी बात दोस्तों यह है कि ऐसे मरीज़ जो प्री डायबिटिक स्टेज में है, यानी कि जिनका एच बी ए वन सी या जिसको हम ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन कहते हैं, उसका लेवल अगर वो 5.6 और 6.4 के बीच में है तो उनके लिए तो बिना कोई दवाई शुरू किए अगर आप intermittent fasting करते हैं तो आप अपने आप को डायबिटिक होने से बचा सकते हैं। या ऐसे लोग जिनकी फैमिली में diabetes की हिस्ट्री है, उनके माँ बाप डायबिटिक हैं, तो ये रिस्क वाले लोग होते हैं। इनमें अगर आप intermittent fasting करके कंटिन्यूस मेंटेन करते हैं अपना ब्लड शुगर का लेवल और वेट को, तो आप अपने आप को डायबिटिक होने से बचा सकते हैं। आपको प्रिकॉशंस लेने की क्या ज़रूरत है दोस्तों? कोई भी intermittent fasting शुरू करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर बताना चाहिए। आप जो दवाइयाँ ले रहे हैं उनका क्या डोज एडजस्ट करनी है आपके डॉक्टर को पता होना चाहिए। रेगुलर आपको अपना ब्लड शुगर मॉनिटर करना चाहिए, ब्लड प्रेशर मॉनिटर करना चाहिए, हाइड्रेशन आपको मेंटेन करना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप intermittent fasting कर रहे हैं और आपने पानी पीना भी बंद कर दिया है तो उससे आपको नुकसान हो सकता है। तो कंक्लूजन दोस्तों यही है कि intermittent fasting करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। आप बहुत सारी दवाइयों को, ख़ास तौर से जो डायबिटिक पेशेंट हैं उनकी दवाइयों की या तो डोज़ कम हो जाएगी या इंसुलिन की डोज़ कम हो जाएगी या हो सकता है इंसुलिन बंद ही हो जाए। कुछ स्टडीज़ इस तरह की की गई थी कुछ डायबिटिक पेशेंट्स पे जो लंबे समय से इंसुलिन जो लंबे समय से इंसुलिन ले रहे थे, उनको जब intermittent fasting alternate day pattern पे किया गया तो तीन महीने के बाद ये देखा गया कि कुछ मरीज़ों के तो या तो इंसुलिन के डोजेस कम हो गए थे या इंसुलिन बंद ही हो गया था। तो इससे ये प्रूव होता है कि intermittent fasting आपके लिए अपने आप को डायबिटिक होने से रोकने के लिए बहुत ही अच्छा टूल है।
और आप अपने आप को इससे बचा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, ये जानकारी आपके काम की रही हो, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना, शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करने से बिल्कुल मत भूलना। Thank you.